हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel studyourlife में। तो हमारा जो पॉलिटी का बीस क्वेश्चन का जो सीरीज आता है पर डे, उसमें आज का हमारा टॉपिक है केंद्रीय मंत्रिमंडल। तो इससे संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बने हैं वो सारे मैं लेके आई हूँ और ये सारा क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और ये सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो आप लोग हमारे साथ साथ क्वेश्चन का आंसर करेंगे और अपना स्कोरिंग हमारे कमेंट बॉक्स में हमारे साथ ज़रूर शेयर करेंगे कि आपने कितना सही किया। तो चलिए बिना देर किए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आज का हमारा ये रहा। तो आज का पहला क्वेश्चन जो है हमारा है वो है भारत के प्रधानमंत्री होता है। तो भारत में जो प्रधान प्रधानमंत्री होते हैं वो क्या होते हैं? निर्वाचित, चयनित, मनोनीत, नियुक्त, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? I hope आप लोगों ने अभी तक आंसर कर लिया होगा। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर सही क्या है। इसका सही आंसर हो जाएगा डी, आंसर नंबर डी। इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी, भारत का प्रधानमंत्री की नियुक्ति होता है। उसके बाद है अगला क्वेश्चन, कैबिनेट में सम्मिलित होते हैं। कैबिनेट में सम्मिलित होते हैं मतलब कैबिनेट जो होता है वो किसी किन किन से मिलकर बना होता है, इस बारे में पढ़ते हैं। तो कैबिनेट जो होता है ऑप्शन ए में दिया हुआ है मंत्री स्तर के सभी मंत्री, केवल कैबिनेट मंत्री, कैबिनेट मंत्री और राज्य मंत्री, कैबिनेट राज्य और उपमंत्री। तो कैबिनेट जो सम्मिलित रूप होता है वो जो होता है ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा सही आंसर। कैबिनेट मंत्री, केवल कैबिनेट मंत्री दिया हुआ है कि कैबिनेट या मंत्रिमंडल प्रधानमंत्री सहित कैबिनेट स्तर के मंत्रियों की परिषद होती है, जबकि परिषद होती है जबकि प्रधानमंत्री एवं कैबिनेट स्तर के मंत्रियों सहित राज्य मंत्री एवं उपमंत्री भी शामिल होते हैं। मंत्रिमंडल का उल्लेख मात्र अनुच्छेद तीन सौ बावन में है और यह चौवालीसवें संविधान संशोधन से है। ठीक है, तो कैबिनेट का क्या है, ये केवल कैबिनेट, कैबिनेट में क्या होता है, केवल कैबिनेट मंत्री होते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन है, संसदीय शासन में वास्तविक कार्यपालिका की शक्ति किसके पास होती है? तो संसदीय कार्यपालिका में वास्तविक कार्यपालिका की शक्ति जो होती है, तो ऑप्शन में है सांसद, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, नौकरशाही। तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री, ऑप्शन नंबर बी। कार्यपालिका की जो वास्तविक शक्ति होती है वो प्रधानमंत्री के पास होती है। के बारे में पढ़ते हैं तो भारतीय संविधान के भारतीय संविधान के अनुसार प्रधानमंत्री का पद बहुत महत्वपूर्ण होता है। संसदीय व्यवस्था में राष्ट्रपति केवल नाम मात्र का कार्यकारी प्रमुख होता है तथा वास्तविक कार्यकारी शक्तियां प्रधानमंत्री के पास होता है, जो अनुच्छेद चौहत्तर के एक के अनुसार राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होगी, जिसका प्रधान कौन होता है? प्रधानमंत्री। और राष्ट्रपति अपनी कृतियों का प्रयोग करने में करने में ऐसी सलाह के अनुसार कार्य, इसी सलाह के अनुसार कार्य करेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, इसके बारे में पढ़ते हैं। ये क्वेश्चन है, भारत, भारतीय संविधान के निम्नलिखित प्रावधानों में कौन सा प्रधान मंत्री परिषद की नियुक्ति तथा पदच्युत को विवेचित करता है? आर्टिकल सत्तर, आर्टिकल बहत्तर, आर्टिकल चौहत्तर, आर्टिकल पचहत्तर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आर्टिकल पचहत्तर जो है वो प्रधानमंत्री के मंत्री परिषद की नियुक्ति और विवेचित करता है। और इसके बारे में दिया हुआ है, इसे पढ़ते हैं। इसके बारे में दिया हुआ है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर जो है वो मंत्रिपरिषद की नियुक्ति एवं पदच्युत को भी विवेचित करता है, जो अनुच्छेद पचहत्तर के एक के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा और अन्य मंत्री की नियुक्ति कौन करेंगे? राष्ट्रपति करेंगे प्रधानमंत्री की सलाह पर, जो अनुच्छेद पचहत्तर के दो के अनुसार मंत्री राष्ट्रपति प्रसाद पर्यंत पद धारण करेगा। ये दिया हुआ है कितने? अनुच्छेद पचहत्तर के दो के अनुसार। और पचहत्तर के एक के अनुसार कौन है? प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति। और क्वेश्चन नंबर पाँच है, आमतौर पर भारत के प्रधानमंत्री होते हैं, तो आम भारत के जो प्रधानमंत्री होते हैं वो लोकसभा के सदस्य होते हैं। तो इसके बारे में भी पढ़ते हैं क्या दिया हुआ है। तो इसके बारे में दिया हुआ है कि संविधान के अनुसार प्रधानमंत्री दोनों सदनों में किसी का भी सदस्य हो सकता है। आमतौर पर लोकसभा का सदस्य होता है क्योंकि लोकसभा जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित निकाय है और लोकतांत्रिक ढंग से निर्वाचित सरकार का प्रतिनिधित्व करता है। फिर भी राज्यसभा से प्रधानमंत्री बनाए जाने पर कोई प्रतिबंध नहीं है, लेकिन ज़्यादा लोकतांत्रिक यही है कि वह लोकसभा का सदस्य हो। मतलब दोनों में से वो किसी किसी से भी बन सकता है, लेकिन ज़्यादा ज़्यादा लोकतांत्रिक क्या होगा कि वो लोकसभा का सदस्य हो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर छः है कि भारत के प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो भारत के प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु जो होना चाहिए वो पच्चीस वर्ष होना चाहिए। अनुच्छेद, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पच्चीस वर्ष भारत के प्रधानमंत्री के लिए। अगर वह राष्ट्रपति, इसके बारे में भी पढ़ते हैं कि दिया हुआ है कि संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर एक के अनुसार राष्ट्रपति प्रधानमंत्री का नियुक्ति करेगा। वह व्यक्ति संसद का सदस्य होना अनिवार्य है अथवा छः माह के भीतर उसे संसद का सदस्य लोकसभा या राज्यसभा का होना होगा। लोकसभा के सदस्य के लिए कम से कम 25 वर्ष की आयु तथा राज्यसभा के सदस्य के लिए कम से कम 30 वर्ष की आयु होना आवश्यक है। अतः प्रधानमंत्री बनने हेतु न्यूनतम आयु जो है वो 25 वर्ष है। वो अगर लोकसभा का सदस्य है तो, अगर राज्यसभा का है तो उसे तीस वर्ष तक, तीस वर्ष की आयु होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है कि भारत में वह मंत्री जो संसद के दोनों सदनों में किसी सदन का भी सदस्य नहीं है उसे मंत्री पद से मुक्त हो जाना पड़ता है। छः माह, एक वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, छः माह। अगर ऐसा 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 व्यक्ति जो मंत्री तो बन गया है लेकिन वो किसी सदन का सदस्य नहीं है, तो उसके लिए कंडीशन है कि वो छः माह के भीतर दोनों में से राज्यसभा या लोकसभा किसी की भी सदस्यता ग्रहण करे, और नहीं तो उसे छः महीना के बाद उसे पद से छः महीना के अंदर उसे पद से हटा दिया जाता है। तो दिया हुआ है कि जो व्यक्ति संसद का सदस्य नहीं है केंद्रीय मंत्री रह सकता है मात्र छः महीना तथा छः महीने के अंदर उसे लोकसभा या राज्यसभा दोनों में से किसी एक की सदस्यता लेनी होगी, अन्यथा वह छः महीने के बाद पद से मुक्त हो जाएगा, जो आर्टिकल पचहत्तर के पाँच में है। आर्टिकल कितने के? पचहत्तर पाँच में है। अब है कि भारत का प्रधानमंत्री किसके प्रति जवाबदेह है? तो भारत का प्रधानमंत्री किसके प्रति जवाबदेह होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारत का प्रधानमंत्री जो है वो लोकसभा के प्रति जवाबदेह होगा। और इसके बारे में क्या दिया हुआ है, इसे पढ़ते हैं। इसके बारे में दिया हुआ है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर के तीन के तहत मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होगी, जो कि मंत्रिपरिषद का प्रधान प्रधानमंत्री होता है, अतः प्रधानमंत्री भी लोकसभा के प्रति जवाबदेह होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है, संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का एक ही बार प्रयोग हुआ है और वह अनुच्छेद तीन सौ बावन में, कितना? अनुच्छेद तीन सौ बावन में है। तो दिया हुआ है कि संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग केवल अनुच्छेद तीन सौ बावन के तीन में दिया गया है। इसके अनुसार राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा तभी कर सकेगा जब संघ का मंत्रिमंडल उसे लिखित रूप से ऐसा सूचित करे, जो चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर से उपलब्ध है कि अनुच्छेद तीन सौ बावन के तीन में मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख दो बार हुआ है। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर दस है कि भारतीय राजनीतिक, क्वेश्चन नंबर दस में है, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका के अधीन रहकर कार्य करती है कौन? न्यायपालिका, विधायिका, चुनाव आयोग, संघ लोक सेवा आयोग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विधायिका जो है वो राजनीतिक व्यवस्था के रूप में कार्यपालिका के अधीन कार्य करती है। तो इसके बारे में दिया हुआ है कि भारत में संसदात्मक शासन प्रणाली अपनाई गई है। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका विधायिका के अधीन रहकर कार्य करती है, क्योंकि राजनीतिक कार्यपालिका गठन विधायिका के सदस्यों में शुरू होता है और कार्यपालिका मंत्री परिषद सामूहिक रूप से विधायक का, विधायिका जिसको लोकसभा कहते हैं उसके प्रति उत्तरदायी होता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि निम्नलिखित में से कौन एक प्रस्ताव भारत में मंत्रिपरिषद रख सकती है? तो ऑप्शन ए में है अविश्वास प्रस्ताव, वह शरणा प्रस्ताव, स्थगन प्रस्ताव और विश्वास प्रस्ताव। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। विश्वास प्रस्ताव जो है वो मंत्रिपरिषद में रखा जा सकता है। इसके बारे में पढ़ते हैं। इसमें दिया हुआ है कि संसद में विश्वास प्रस्ताव समर्थन विश्वास प्रस्ताव का समर्थन के रूप में सरकार द्वारा रखा जाता है। इस प्रकार प्रस्ताव को संसद में भी स्वीकृत अथवा अस्वीकृत किया जाता है। सरकार विश्वास प्रस्ताव संसद में तभी लाती है जब उसे लोकसभा में अपना बहुमत सिद्ध करना होता है। विश्वास प्रस्ताव प्रधानमंत्री या उनकी मंत्रिपरिषद अथवा उनमें से कोई एक सदस्य रख सकता है, जबकि लोकसभा में सरकार के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव जो है वो विपक्ष के किसी सदस्य द्वारा लाया जाता है। तो लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाने पर मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देना पड़ता है और वह शरणा प्रस्ताव का एवं स्थगन प्रस्ताव भी विपक्ष द्वारा लाया जाता है। ठीक है, और क्वेश्चन नंबर बारह में है, मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए लोकसभा के सदस्यों की संख्या होनी चाहिए कितना? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सदस्यों की संख्या कम से कम पचास होना चाहिए, तभी अविश्वास प्रस्ताव पारित होगा। तो इसमें दिया हुआ है कि लोकसभा की प्रक्रिया एवं संचालन संबंधी नियम जो है एक सौ अंठावन अंठानवे के तहत मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए लोकसभा में कम से कम पचास सदस्यों का समर्थन आवश्यक है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, मध्य प्रदेश का कौन सा नेता नेहरू के कैबिनेट में पहले गृह मंत्री तथा बाद में शिक्षा मंत्री बना? तो ऑप्शन में है प्रकाश चंद्र सेठी, रविशंकर शुक्ला, कैलाशनाथ कटाजू, द्वारिकानाथ मिश्रा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Kailash Nath Katju जो थे वो पहले कैबिनेट के गृह मंत्री थे और बाद में शिक्षा शिक्षा मंत्री भी बने थे। इसके बारे में दिया है, कैलाशनाथ कटाजू नेहरू के कैबिनेट में 1951 में विधि मंत्री के रूप में शामिल हुए थे। इसी वर्ष वह देश के तीसरे गृह मंत्री 1955 में रक्षा मंत्री का पदभार सौंपा गया था और वह 1957 से 1962 के दौरान मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे थे। कौन? कैलाशनाथ कटाजू। अब अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री इस ऑप्शन के हिसाब से वैसे तो सन्मुख थे, लेकिन स्वतंत्र भारत के प्रथम जो थे, लेकिन इसमें जॉन मथाई दिया है, इसलिए ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। श्री जॉन मथाई जो थे वो स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री थे। इसके बारे में दिया है कि स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री आर के सन्मुख चिट्ठी थे, जो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से 15 अगस्त 1948 तक इस पद पर रहे। उन्होंने स्वतंत्र भारत का पहला बजट 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रस्तुत किया था। कब किया था पहला बजट? तो पहला बजट पंद्रह अगस्त 1948 को पेश किए थे और बजट जो है 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रस्तुत किया गया था और 1948 में जॉन मथाई को वित्त मंत्री नियुक्त किया गया था। ठीक है, तो प्रथम वित्त मंत्री को स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री कौन थे? तो जॉन मथाई थे। और अगला क्वेश्चन है पंद्रह पंद्रह नंबर, भारत में स्वतंत्रता के पश्चात प्रथम मंत्रिमंडल का कानून मंत्री कौन था? K M Munshi, H P Mukherjee, Baldev Singh, B R Ambedkar. तो इसका सही आंसर हो जाएगा Bhimrao Ambedkar. Option number D जो है वो स्वतंत्र भारत के पश्चात मंत्रिमंडल में कानून मंत्री के रूप में भी थे भीमराव अंबेडकर। इसमें दिया हुआ है कि स्वतंत्र भारत के पश्चात, स्वतंत्रता के पश्चात डॉक्टर बी आर अंबेडकर विधि मतलब कानून मंत्री थे, जबकि अंतरिम सरकार 1946 में कानून मंत्री जोगेंद्र नाथ मंडल थे। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सोलह है, भारत के किस प्रधानमंत्री की मृत्यु देश के बाहर हुई थी? ऑप्शन में है जवाहरलाल नेहरू, मोरारजी देसाई, लाल बहादुर शास्त्री, चरण सिंह। इसका ऑप्शन हो जाएगा सी, आंसर सी हो जाएगा। लाल बहादुर शास्त्री का मृत्यु जो है वो भारत के बाहर कहाँ हुआ था? ताशकंद में हुआ था, जो ताशकंद अभी कहाँ है वर्तमान में? उज्बेकिस्तान में। 11 जनवरी 1966 को उनकी मृत्यु हो गई थी और ये भारत के द्वितीय प्रधानमंत्री थे। अगला क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रधानमंत्री बनने से पूर्व किसी राज्य के मुख्यमंत्री नहीं थे? तो भारत के प्रधानमंत्री बनने से पूर्व किसी राज्य के मुख्यमंत्री नहीं थे, वो थे चंद्रशेखर। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही आंसर। तो दिया हुआ है चंद्रशेखर प्रधानमंत्री बनने से पूर्व किसी राज्य के मुख्यमंत्री नहीं रहे, जबकि एच डी देवगौड़ा कर्नाटक के मुख्यमंत्री, पी वी नरसिम्हा राव आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री, मोरारजी देसाई महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री और चरण सिंह उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे थे। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर अठारह, भारत के प्रधानमंत्रियों में कौन अपने कार्यकाल में संसद में कभी भी उपस्थित नहीं हुआ? तो इसका सही आंसर हो जाएगा चौधरी चरण सिंह मात्र एक ऐसे व्यक्ति थे जो कभी भी अपने कार्यकाल में संसद में उपस्थित नहीं हुए थे, क्योंकि इनके बारे में दिया हुआ है, इसे पढ़ते हैं। इनके बारे में दिया हुआ है कि चौधरी चरण सिंह 28 जुलाई उन्नीस सौ उनासी से 14 मई 1980 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे थे। उनके पूरे कार्यकाल के दौरान लोकसभा की बैठक ही नहीं हुई। लोकसभा से निर्धारित बैठक से एक दिन पूर्व कांग्रेस द्वारा समर्थन वापसी के कारण चौधरी चरण सिंह को प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ा और अन्य तीन मंत्री जो थे वो अपने कार्यकाल संसद में उपस्थित हुए थे। ठीक है, तो मात्र एक चौधरी चरण सिंह थे जो संसद में कभी आज तक उपस्थित ही नहीं हुए। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर उन्नीस में है कि क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या कहता है, उदारीकरण, निजीकरण और भूमंडलीकरण की नई आर्थिक नीति घोषित की गई प्रधानमंत्री कौन थे? तो उदारीकरण, निजीकरण और भूमंडलीकरण की नई आर्थिक नीति घोषित की गई प्रधानमंत्री जो थे वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही आंसर, नरसिंह महाराज द्वारा। कौन? नरसिंह महाराज द्वारा। तो इसमें दिया हुआ है कि 24 जुलाई से उन्नीस सौ इक्यानवे को तत्कालीन प्रधानमंत्री नरसिंह राव ने औद्योगिक नीति की घोषणा की। उनके द्वारा किए गए आर्थिक सुधारों में उदारीकरण, निजीकरण, भूमंडलीकरण और बाजारीकरण की नीति अपनाई गई थी। किनके कार्यकाल में? तो नरसिंह महाराज के द्वारा। अगला क्वेश्चन नंबर 20 है, केंद्र सरकार में उच्चतम नागरिक सेवा अधिकारी कौन है?
तो उच्चतम केंद्र सरकार में उच्चतम नागरिक सेवा अधिकारी जो है उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मंत्रिमंडल, सॉरी मंत्रिमंडल के सचिव। इसके बारे में दिया हुआ है केंद्र सरकार में उच्चतम नागरिक सेवा अधिकारी मंत्रिमंडल, जिसको कैबिनेट बोलते हैं, सचिव होता है। उसके बाद है ऑप्शन नंबर 21 में निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा मंत्रिपरिषद की संख्या लोकसभा के कुल सदस्यों के 15% की सीमा तक निर्धारित की गई है? एक मिनट, सही है। तो क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा मंत्री परिषद की संख्या लोकसभा में कुल सदस्यों के 15% की सीमा तक निर्धारित की गई है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इक्यानवा संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2003 के द्वारा 15% सीमा तक निर्धारित की गई है। क्वेश्चन नंबर 22 में है, राष्ट्रीय सुरक्षा समिति का प्रधान कौन होता है? तो राष्ट्रीय सुरक्षा समिति के जो प्रधानमंत्री होते हैं उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कौन? गृह मंत्री होते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किसका सुमेल नहीं है? तो निम्नलिखित में से किसका सुमेल नहीं है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, राजीव गांधी कर्मभूमि, ये गलत है। राजीव गांधी का जो समाधि स्थल है वो क्या है? वीरभूमि है, वीरभूमि, ठीक है। तो इसमें जवाहरलाल नेहरू का शांतिवन सही है, एल वी शास्त्री यानी कि लाल बहादुर शास्त्री विजय घाट सही है, इंदिरा गांधी शांति स्थल ये भी सही है, राजीव गांधी का ये गलत है। तो राजीव गांधी का कौन सा स्थल है? राजीव गांधी का हो जाएगा वीरभूमि, ठीक है। तो ये कर्मभूमि जो है समाधि स्थल किसका है? तो भारत के पूर्व राष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा का है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम बार संसदीय सचिव का पद किस वर्ष आयोजित किया गया? स्वतंत्र भारत के प्रथम बार संसदीय सचिव का पद किस वर्ष आयोजित किया गया? तो स्वतंत्र भारत का प्रथम संसदीय पद जो है, एक मिनट, वो कब की, कब आयोजित किया गया था? तो वो किया गया था ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ इक्यानवे में। सही आंसर हो जाएगा इसका 1951। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन इसके बारे में पहले कुछ पढ़ते हैं, फिर पढ़ते हैं आगे क्वेश्चन। स्वतंत्र भारत के प्रथम बार संसदीय सचिव का पद उन्नीस सौ इक्यावन में सृजित किया गया था। संसदीय सचिव एवं एक ऊंची रैंकिंग का सरकारी पद है। संसदीय सचिव जो है एक ऊंची रैंकिंग का सरकारी पद है। संसदीय सचिवों की नियुक्ति भारत के प्रधानमंत्री करते हैं और संसदीय सचिव का प्रमुख जो कार्य जो होता है वो कैबिनेट मंत्रियों एवं प्रधानमंत्रियों की सहायता करना होता है। तो आई होप ये आप लोग समझ गए होंगे। तो आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, तो ये दिया हुआ है council of scientific and industrial research का अध्यक्ष कौन है? Council of scientific and industrial research का अध्यक्ष कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ऑप्शन नंबर सी, भारत के प्रधानमंत्री जो होते हैं, इसका हिंदी में, इसको हिंदी में कहते हैं counselling of scientific and industrial research का हिंदी में क्या नाम है? वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद। इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो होते हैं भारत के प्रधानमंत्री और इसके पदेन अध्यक्ष भारत के प्रधानमंत्री होते हैं, जबकि केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री के पदेन उपाध्यक्ष होते हैं। तो ये था हमारा आज का पच्चीस क्वेश्चन, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट था और आने वाले सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन था। तो आई होप आप लोगों ने आप लोग अभी तक क्वेश्चन का आंसर कर लिया होगा। तो चलिए, अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ आप लोग हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपना स्कोर हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो चलिए मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।